इसका बुल्टेन में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ स्रश्टी शुक्रा और इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दे फिर से तयारियों में जुट गई है योगी सरकार जोबल इंवेस्टर समीत की तयारी में यूपी सरकार अगले साल विश्व इस तरिये इंवेस्टर समीत का होगा आयोजन दुनिया भर के दिगज निवेशक करेंगे शिरकत फिर से तयारियों में जुटी योगी सरकार जोबल इंवेस्टर समीत की तयारी में यूपी सरकार अगले साल विश्विस्तरिय इंवेस्टेर्स समीत का होगा आयोजन दुनिया भर के दिगर्ज निवेशक करेंगे शिरकत और इसी खबर पर ज़्यादा जान करें एक लिए हमारे समवादा था इस निगधा रितेश लाइब हमारे साथ जुड़ चुके इस निगधा अब फिर से तैयारी में जुड़ गई है योगी सरकार क्या कुछ सामने निकल आके आ सकता है देखें सबसे पहले आपको यह बताना चाहेंगे उत्तर प्रदेश में जब से योगी सरकार आई है सबसे पहले उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि प्रदेश में revenue किस तरीके से generate किया जाये किस तरीके से जाल से साधा जो निवेश है वो उत्तर प्रदेश में आए जितने भी बड़े ओडियोग एक जो वहां कह सकते हैं कि जो ओडियोग पती हैं बड़े बड़े जो investors हैं उ इन्वेस्टमेंट करें अपने व्यापार यहां पर स्थापित करें जिससे कि जादा से जादा मात्रा में उत्तर प्रिदेश को रेविन्यू जनरेट हो यहां से इन्वेस्टमेंट यहां पर आए जादा से जादा और प्रिदेश की जनता उसका लाब उठा सके और उत्तर प देश देने की कोशिश की गई थी क्योंकि उत्त प्रिदेश में जब से योगी सरकार आई थी सबसे पहले उन्होंने ये कहा था कि हम कुशल प्रशासन करना चाहते हैं कानून विवस्ता को दुरूस्त करना चाहते हैं क्योंकि पिछले कुछ सालों में ये देखा गया कि आपको मुनाफ़ा अगर मिलता है और मुनाफ़ा आपका सिक्योर नहीं होता है यानि कि आपको इस बात का डर रहता है लूट पार्ट और हत्या और इस तरीके की घटनाओं का अगर डर रहता है तो कोई भी जो उद्योग पती है वो सरीके का रिस्क नहीं लेना चाहता है इस के बाद सबसे पहले जो प्राक्मिक्ता के तोर पर योगी सरकार ने किया वो यह किया कि कुशल प्रशासन और कानुन विवस्ता को सुध्रिट करने की बात की और पिछले जब से उनकी सरकार आई एक साल के अंदर उन्होंने कानुन विवस्ता को सुध्रिट करने की कोशिश क काफी हट तक कानुन निवस्ता विवस्ता पे लगाम लग पाई और उसे का ये नतीज़ा था के इन्वेस्टर सम्मिट 2018 में जो जिसका आयोजन बहुत ही व्यापक स्थर्पर किया गया देश भर के नामी गिरामी उद्योग पती कई बड़े-बड़े उद्योग पती चाहें उन लोगों को ये महसूस हुआ कि अब उत्तर प्रिदेश में जो माहौल है वो अब बिजनिस फ्रेंडी हो चुका है कारून विवस्ता पर आप कह सकते हैं कि बहुत सुधर गई है पहले के मुकाबले तो ये सारी बातों को लेके जो है इन्वेस्टर सम्मिट का आयोजन है उसके बाद जो निवेश आया उसमें ground breaking ceremony पहली का आयोजन हुआ उसके बाद ground breaking ceremony two का आयोजन किया घाली में अभी 28 जोलाई को ground breaking two ceremony का आयोजन किया गया तो लगातार ये देखनों को मिल रहा है कि प्रदेश में अब इन्वेस्टर्स का रुजान बड़ा है देश भर के जो द्योग पती हैं जो बड़े-बड़े बिजनस वैन हैं इन्वेस्टर्स हैं वो यहां पर अब द्योग वेपार अपना करना चाहते हैं साथी साथ इससे प्रदेश को क्या फायदा होगा प्रदेश की जो आर्थिक विवस्ता है वो सुरुदेड होगी और इसके साथ ही रोज जादा फायदा होने वाला है और इसी को देखते हुए अब ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट का जो आयो जो अगले साल प्लैन किया जा रहा है उत्तपिदेश सरकार उसमें प्लैनिंग कर रहे हैं कि अब आगे क्या करना है क्योंकि बार बार नरेंद मोदी भी यही कहते हैं कि हम अपनी छोटी-छोटी सफलताओं से इतना जादा खुश नहीं होना चाहिए हमें आगे की और कदम बढ़ाना चाहिए तो यही कह सकते हैं जिस तरीके से मोदी जी कहते हैं कि उन्होंने कहा है कि 5 ट्रिलियन एकॉनमी का उन्होंने लक्ष रखा है भारत के लिए तो इ सेवन्यू जाद से जादा sih करते हैं आप 20 ऐसको लेकर अगले साल इसकी टैयारिया धी मे धी में शुरू हो गई है अब यह देखना होगा कि यह इक बहुत दिर कैसक् Bash जाइब होगा कहीं न कहीं योगी सरकार की एक सार तक पहले उत्तर प्रदेश की तस्वीर को बिल्कुल बदला जा रहा है ग्लोबर इंवेस्टर समीट की अब तयारी में जुट गए है पहले ग्राउंड बेकिंग सरेमिनी तूम इतना बड़ा निवेश हुआ अब ग्लोबर इंवेस्टर समीट की तयारी हो रही है अब कहीं न कहीं से बेरोजगारी सियार में जो यूपी में जितना हिस्सा लगता है उत्तर प्रदेश के जादा तर लोग जो है जादा तर युवा जो है वहां की तरफ पलाइन करते थे क्योंकि जाहर सी बाते वहां पर रोजगार है वहां पर इंप्लॉइमेंट है तो अब जब वह उनके अपने जो मूल उन दरतक पहल मानिंजा सकती है उत्तर प्रदेश की तस्वीर को पूरी तरीके से बदलने की कोशिश की जा सकते हैं और यह कहना गलत ग्लोबल इंवेस्टर समीट की तयारी में यूपी सरकार अगले साल विश्विस्तरी इंवेस्टर समीट का होगा आयोजन दुनिया भर के दिगजन वेशक करेंगे शिर्कत